हाई फ्रेंड्स मेरे तुनाक पाल आज आपके लिए थोड़ी सी काफी अलग सी चीज लेकर आई हूं कि हम जो कार्डिगन बनाते हैं हाफ कार्डिगन जो हम बनाते हैं जिसमें बाजू नहीं होती है उसके हमें इस तरीके से बॉर्डर बनाने होते हैं वो बॉर्डर हम अपनी कार्डिगन के साथ साथ किस तरीके से बनाएंगे आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूं यह ऐसा जो बॉर्डर है आप किसी में भी बना सकते चाहे बच्चों के में बनाईएगा या जैंट्स में लेडीज में किसी में भी आप इसी तरीके से कार्डीगन के साथ साथ जो है देखे ऐसे यह बना सकती है तो चलिए आज आपको यह बताने जा रही हूँ कि हम कार्डीगन के साथ जैसे हाफ कार्डीगन बनाते हैं में बाजू नहीं होती है तो उसके साथ जो हमें बॉर्डर बनाना होता है वो हम कार्डीगन के साथ ही किस तरीके से बनाए ऐसा जनरली हम क्या करते हैं कि कार्डीग बताने जा रही हूँ जो हम cardigan के साथ ही अगर हमने बाजू नहीं बनानी है तो हम cardigan के साथ ही जो है दोनों side से back में भी front में भी border साथ के साथ किस तरीके से चलाएंगे तो चले देखिए अब ये मेरा cardigan जो बन रहा है half cardigan है इसमें मैं आपको आप यह मेरा राइट साइड है तो राइट साइड में पहले तो मैं सारे फंदे यहां तक बनाऊंगी और यहां पे कैसे करूंगी वो देख लीजिएगा चलिए पहले यह फंदे मैं बना लेती हूं पूरे सारे अब जो भी डिजाइन आपने डाला होगा आपने उस थरीके स उससे बनाना है अब यह देखिए हम यहां पे पूरी लाइन करके लास तक आ गए अब आपको मैं थोड़ा सा इसमें दिखाऊंगी कि यहां पे हमने जो है फंदे डालने हैं तो किस तरीकी से डालूंगी आप इसको पलटके ऐसे भी डाल सकते हैं देखिए यह है इसमें से डालेंगे ध्यान से देखिएगा और ऐसे किया और इसको आपने इस पे ले लिए एक फिर आपने बनाया दो तीन चार पांच छे साथ आट और यह नौ दस ग्यारा 12 और यह 13 आप अपने हिसाब से कम यह ज्यादा पंडे सकते हैं घुक्य corr. इसे मैंने सीधा बनाना है क्योंकि मैंने बसका थोड़ अ इस प्टिई है साइड की सीधे बनाई है तो इसी तरीके से आप एक सीधा एक पुल्टा भी कर सकते हैं आप देखेगा करना किस तरीके से पहला फंदा भी ये बारा फंदे बनाऊंगी एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा और ये बारा अब ये देखेगा दागा अपनी तरफ किया ये हमारा तेरवा फंदा है और इसके साथ जो यहां का फंदा यानि कि इस साइड का फंदा है इन दोनों को इस तरीके से दो का एक करूंगी अब पलट लूँगे अब देखे अब हमें ये वाले फंदे भी फिलहाल नहीं बनाने हैं लेकिन एक एक फंदा यहां से लेते वे जाना है तो अब देखे ये जो किया अब पहला फंदा उतारेंगे और बारा फंदे दो दो चार पांच छे साथ आठ नौदस ग्यारा बार बारा फंदे सीधे बनाएंगे इस तरीके से अब पलट के आपने बारा फंदे सीधे बनाने हैं ये उतारा दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौदस ग्यारा और ये पारा अब पहले तो मैंने एक फंदा किया अब धागा अपनी तरफ करके ये तेरवा फंदा और साथ में ये दो फंदे हैं यहां से अब मैं दो दो फंदे लूँगी इस तरीके से ये देखेगा अब हमारे तीन फंदे बंद हुए पलट के आपने ये पूरी लाइन जो है सीधी बनानी अब मैं आपको ये बता दूँगी जितने भी फंदे आपने यहां बंद करने होंगे 13 फंदे 15 फंदे 16 फंदे उतने ही फंदे हमें ये बंद करने हैं तब तक हमें ये इसी तरीके से करते वे जाना आप देखिए यह उतार आपने, आप बारा फंदे सीधे, पलट के फिर से बारा फंदे सीधे, आप आपने दागा अपनी तरफ करके, यहाँ पर थोड़ा से एक चीज आपको यह बता दूँ कि इसे आपने उतार के ऐसे पलटना है, ताकि यह पीछे से सीधा आए, यह और इसके साथ के दो फंदे यहाँ से, दो के एक करेंगे, आप पलट लेंगे, हमारे जो है, पाँच फंदे बंद हो गए, इसे उतारेंगे, बाकी फंदे सीधे, और उल्टी लाइन में भी हम बारा फंदे सीधे करेंगे, यह देखें, बारा फंदे आगे, दागा अपनी तरफ इसे पलट लीजेगा, थोड़ा सा ऐसे करके, और यह और इसके साथ वाले फंदे, अब हमारे साथ फंदे हो गए, बंद, फिर पलट के पहला उतारेंगे, और बाकी फंदे सीधे, यह देखें, अब धागा अपनी तरफ यह फंदा पलट के ऐसे, फिर यह और साथ के दो फंदे, अब हमारे नौ फंदे बंद हो गए, इसके बाद मैं एक-एक फंदा करूँगे, और मैं बता दूँ यहाँ पे, कि मुझे जो है 15 फंदे बंद करने हैं, तो इसलिए मैं उस हिसाब से करूँगे, आपने अगर जादा करने होंगे, तो आप दो की बजाए तीन फंदे भी बंद कर सकते हैं, इस तरीके से भी कर सकते हैं, अब हमें एक-एक फंदा दोनों तरफ से बंद करना है, नौ फंदे हो गए, अब जब तक 15 फंदे हो जाएंगे, तब तक मैं एक-एक फंदा जो है, इसी तरीके से बंद करूँगे, अब देखें, प्रोसीजर जो है, चाहे आप बैक का कर लीजे, और फ्रंट का कर लीजे, सेम रहेगा, बस दोनों तरफ कहां पे गटाना है, वो फरक हो जाता है, राइट और लेफ्ट का, बाकी प्रोसीजर जो है, स यह देखें, बारा फंदे करें, अब यह एक फंदा इसको पलट लेंगे, और यह एक फंद, अब हमाँ एक-एक लूगी, पहले मैं दो-दो ले रही थी, पलट लिया, यह दस फंदे हो गए, अब इसके बाद पांच फंदे और करने हैं, इसी तरीके से, देखें, बारा फंदे हो गए, पलट के, इसे पलटा आपने ऐसे, इसे और एक साथ में लिया, दो फंदे, दो का एक, पलट के, फिर वही, दोनों तरफ सीधा बनाएंगे, यह हमारा देखें, तेरवा फंदा है, फिर वही, पलट के, जैसे बना रहे थे, वैसे ही बनाएंगे, अब यह हमारा, यह देखेगा, पलट के चौदवा फंदा है, यह देखे, यह पंदरवा फंदा है, यह और यह ऐसे, अब यहाँ पर आपको थोड़ा से एक चीज़ बता दो, देखे, यह हो गए, हमारे 15 फंदे, तो देखे, किस तरीके से आया है, इक्जेक्ली ऐसे आया है, देखे, अब यह 15 फंदे हो गए, आप चाहे, तो जितने आपने थोड़ा सा जादा करने है, तो आप और कर सकते हैं, तो मैंने तो इतने ही फंदे करने हैं, मैं आगे पीछे सब इस तरीके से रखूँगे, अब यह जो नॉर्मल हम बना रहे हैं, जैसे उसी तरीके से साथ में बना जाना है, जो भी डिजाइन होगा या नहीं होगा, आप उसे उस हिसाब से बनाएंगे, अब आपने इस तरीके से नॉर्मल बनाते हुए जाना है, लेकिन साथ में हम यह भी बनाते हुए जो है, जाएंगे, चलिए अब आजाते हैं इसकी लेफ्ट साइड पी, कि लेफ्ट साइड पर देखिए, जब हमने उल्टी लाइन कर ली है, तो यहां पर हमें फंदे डालने हैं, तो आपने ऐसे रखना है, यह लेफ्ट साइड है, इस तीज का ध्यान रखिए, जब उल्टी लाइन आपने कर ली, तो अब हम वही तेरा फंदे जो है, जैसे राइट साइड में डाला, वैसे भी लेफ्ट साइड में डालोगे, यह आपने ऐसे किया, एक, इसे रखा, दो, तीन, और यह तेरा, तो देखिए, तेरा फंदे डाले हैं मैंने, आप कम या जाधा अपने इसाब से डालेगा, अब यह हमारा जो है, लेफ्ट साइड है, लेफ्ट साइड में देखिएगा किस तरीके से, फ्रंट लेफ्ट साइड है, अब यह सारे फंदे तो पहले बारा फंदे सीधे बनाऊंगी, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा, और यह बारा, देखिए, बारा फंदे सीधे बनाएं, अब उसके बार जो है, यह फंदा ऐसे उतारूंगी, इस वाले फंदे को बनाऊंगी, और उतारावा फंदा उसके उपर से ऐसे उतारूंगी, अब बाकी फंदे हमने अभी नहीं बनाने हैं, यहीं पर पलड़ देना है, अब पहला फंदा तो देखिए, इस तरीके से उतारूंगी, ऐसे, धागा आगे करके, पाकी फंदे हम सीधा बनाएंगे, फिर से देखे फिर से 12 फंदे सीधे बनाना exactly same है जिस तरीके से right side का बनाया उसी तरीके से left का भी बनाना है गटेगा बिल्कुल same आगे पीछे के जो भी हम बना रहे हैं सारे same गटेंगे तो थोड़ा सा दिखा देती हूं फिर आप उसी तरीके से गटाईएगा अब ये देखे 12 फंदे फिर से कर लिए 2, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 और ये 12 ये वाला फंदा ऐसे उतारा और इन दो फंदों को हमने दो का एक किया इस तरीके से और उतारा हुआ फंदा हमने इसके ओपर से ऐसे उतार देगा ये क्यों उतारे कि एक चेंज सी बनती है पलट के पहला फंदा ऐसे उतारूंगी ध्यान से देखेगा धागा आगे बाकी सारे फंदे सीधे अब देखेए सेम प्रोसीजर रहेगा जो मैंने राइट साइड किया वही मैं लेट साइड भी कर रही हूँ जस्ट फरक होता है सीधी तरफ और उल्टी तरफ का ये फरक होता है बाकी तो जो है मैं प्रोसीजर बिल्कुल सेम करूंगी सारा अब ये देखें बारा फंदे फिर से बनाएं दो दो चार पांच छे साथ नौट दस ग्यारा और ये बारा अगेन वही ये उतारूंगी दो कई करूंगी और इसे उतार दूंगी ऐसे पलट के पांच फंदे हो गए फिर वही पहला उतारूंगी और बाकी सारे फंदे सीधे आप जिस तरीके से मैंने राइट साइड बताया है वैसे ही सेम बंद कीजेगा अपने लेफ्ट साइड को भी यह देखिए यह उतारा, दो का एक किया, और इस तरीके से किया, अब यह हमारे साथ फंदे बंद हो गए, पलट के पहला फंदा उतारूंगी, बाकी सारे फंदे सीध है यह उतरिगा, और दो का एक होगा, यह हमारा लास दो का एक है, इसके बाद हमने एक-एक फंदा करना है, नौ फंदे हो गए बंद, यह देखिए यह ऐसे, अब यह देखेंगे इस तरीके से आता है, पलट के फिर वही पहला उतारूंगी, और बाकी फंदे सारे इस तरीके से सीधे आप एक एक फंदा करना है है Oh अधरी sample किसी आपने आप ये वाला फंदा उतारा आप एक फंदा बनाऊंगी और उतारा हुआ फंदा इसके उपर से उतार दूगी तो एक फंदा ही बंद वा पहले हम दो फंदे बंद कर रहे थे हमारे दो रहे थे इस तरीके से, देखिए, अब आपने एक-एक फंदा करते वें जाना है, फंदारा फंदा तक, जिस तरीके से right side किया, उतना ही बंद, इस साइड भी करना है, और back side भी मैं आपको ये बता दूँ कि, इसी तरीके से सेंद, दोनों side बंद होंगे, मैं आगे आपको दो-दो बार किये है सिरफ चार बार किये है मैंने आप उसे पांट या छे बार भी कर सकते हैं अगर आपने ज्यादा फंदे बंद करने हैं बाकी प्रोसीडर देखिएगा सेम रहता है थोड़ा सा अपने हिसाब से आप मोडिफाई कर सकते हैं अब मैं एक एक फंदा 15 फंदो जाना है यह मेरे जो है 11 फंदे हो गए है ते ते रहा 14 यह देखे अब यह लास्ट है हमारा पंदर वाफंदा इसके बाद जैसे हम नॉर्मल यह बनाते हैं स्वैटर यह कार्डिगन जो भी आपने डाला होगा उसे उसी तरीके से आपने इस बार्ड़र के साथ में बनाते होगे जाना है आप हमने गटाना नहीं है यह देखिए लास्ट है मेरा यह देखिए आप यह बनाया इसके बाद जैसे मैंने स्वेटर बनाया है जो भी मैंने डिजाइन डाला है यह हमारा देखिएगा 15 फंद है इस तरीक से लास्ट है आप जैसे स्वेटर बनाया है जो भी डाला है आपने इसरी तरीके से उसे जो है बनाते वे ज़ाना है तो देखें ये एक फंदा तो मेरा यहां पर उल्टा है इसके बाद यह मेरा जो भी डिजाइन है बनाना है जो भी आपने डाला होगा उसे आपने उस तरीके से बनाना है जो भी डिजाइन आपने डाला होगा या प्लेन होगा उस तरीके से आपने इसे बनाते वे जो है जाना है और साथ में आप इस बॉर्डर को साथ में बनाते वे जाओगे यानि कि यह जो straight की पटी चाहे आप एक सीधा एक उल्टा करो या straight की करो वो आप अपने हिसाब से देखिएगा यह हमने इसके साथ में बनाते वे जाना है देखिए यह मैं आपको एक लाइन बना के फिर उल्टे लाइन मैं आपको बताती हूं किस तरीके से करेंगे अब यहां तक सारे उल्टे जैसे बनाते हैं वैसे बनाएंगे और इस पटी को हम सीधा बनाएंगे इस चीज का बस आपने दिहान रखना है अब यह देखिए यहां पर आगए हम ध्यान से देखिए का यह हमारे 12 फंदे है और एक फंदा जो हम बना रहे थे उसे तो हम उल्टा बनाएंगे और 12 फंदे हमारे सीधे बनाएंगे तो आप इसी तरीके से आपको यह border साथ में लेते वे चलना है अपने front, back जो भी आप बना रहे हैं उसके तो यह border साथ में चलता हुआ जाएगा तो आपको अलग से border बनाने की जुरुरत नहीं पड़ेगी देखिए मैं right side पर आपको दिखा देती हूँ इस तरीके से यह बाते वे जाना है अब यह देखिए मेरे back side है जो cardigan का जो back side है वो है इसमें फंदे डाले हुए यहां तक मैं पहुंची हूँ जहां पर मुझे आम हुल की cutting करनी है वहां पर मैं पहुंची हूँ अब देखिएगा यहां पर हम border साथ में चलाएंगे किस तरीके से करेंगे इस तरीके से आपने यह 13 फंदे डालने हैं हुआ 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 झाल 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 झाल